हेलो एवरीवन, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम यूपी पॉलिटेक्निक ऑड सेमेस्टर वाले हमारे डियर स्टूडेंट्स के लिए कुछ लेटेस्ट अपडेट लेकर के आए हैं जो आपके होने वाले एग्जाम से रिलेटेड है। डियर स्टूडेंट्स, कई सारे स्टूडेंट्स परेशान हैं कि सर हमारा एग्ज़ाम ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा। साथ ही साथ वो ये भी जानना चाहते हैं कि हमारा ऑड सेमेस्टर का जो एग्ज़ाम होगा वो कब से स्टार्ट होगा। तो डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप लोगों का एग्ज़ाम कब से स्टार्ट होगा, साथ ही साथ आप लोगों का एग्ज़ाम ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा। ऑनलाइन या ऑफलाइन मोड को देखते हुए आपको किस तरीके से प्रिपरेशन करनी चाहिए, आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन प्रिपेयर करना चाहिए या आपको कहने का मतलब रिटन क्वेश्चन का प्रिपरेशन करना चाहिए, मींस एकेडमिक प्रिपरेशन करना चाहिए, किस तरीके से आप प्रिपरेशन करें जिससे आपको अपनी परीक्षा में बेहतर अंक प्राप्त हो सके। तो आइए डियर स्टूडेंट डिस्कस करते हैं। सबसे पहले देखो, कई सारे स्टूडेंट्स जो हमारे नए हैं उन्हें ऑड सेमेस्टर के बारे में पता नहीं है कि ऑड सेमेस्टर का मतलब होता क्या है। तो आप लोग जान लें डियर स्टूडेंट्स कि हमारा जो पॉलिटेक्निक का डिप्लोमा है वो थ्री इयर्स का है। ध्यान से सुन लीजिए, उसमें से आपका जो है फर्स्ट सेमेस्टर, थर्ड सेमेस्टर और फिफ्थ सेमेस्टर, इसको ऑड सेमेस्टर बोला जाता है, ठीक है। और इवेंट की बात करें तो सेकेंड सेमेस्टर, फोर्थ और सिक्स, ठीक है, ये आपको मिला करके इवन सेमेस्टर के नाम से जाना जाता है। तो अभी जो एग्ज़ाम होने वाले हैं वो ऑड सेमेस्टर के होने वाले हैं, means first semester, third semester और फिफ्थ सेमेस्टर का एग्ज़ाम होने वाला है। एग्ज़ाम कब होगा आप मान के चलिए डियर स्टूडेंट्स फिफ्टीन जनवरी के बाद ही आप लोगों का एग्ज़ाम जाएगा, इसके पहले आप लोगों का एग्ज़ाम नहीं होगा। लेकिन अभी आपके पास बहुत कम समय बचा हुआ है डियर स्टूडेंट्स, बहुत ही कम समय बचा हुआ है, क्योंकि आज एट दिसंबर है। अगर आप ध्यान देंगे तो आज डियर स्टूडेंट्स एट दिसंबर है, तो लगभग एक महीने का समय ही आप लोगों के पास बचा हुआ है। इस एक महीने में आप लोगों को अपनी बेहतर प्रिपरेशन करनी है। मान के चलिए कि पंद्रह जनवरी के आसपास ए के टी यू के लिए नोटिस भी आ चुकी है। कई सारे लोग उस नोटिस को लेकर के उल्टा सीधा भी बता रहे थे कि पॉलिटेक्निक का भी एग्जाम होगा, ऐसा कुछ नहीं है। आप लोगों के लिए अलग से ऑफिशियल नोटिस आएगी कि आपका एग्ज़ाम कब से शुरू होगा। तो 15 जनवरी के आसपास से आपका एग्ज़ाम शुरू होगा, उससे लेट हो सकता है, उसके पहले नहीं होगा। अगली बात यह है सर कि हमारा जो एग्ज़ाम होगा वो ऑनलाइन मोड में होगा या ऑफलाइन होगा, क्योंकि अगर ऑनलाइन मोड में होगा तो वहाँ पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे, बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाएंगे, तो हम उस तरीके से अपनी प्रिपरेशन करें, बहुविकल्पीय प्रश्नों पर प्रैक्टिस करें। ऑफलाइन होगा तो लिखित परीक्षा होगी, तो लिखित परीक्षा के लिए हमें बड़े बड़े क्वेश्चंस को भी प्रिपेयर करना चाहिए। तो कहीं ना कहीं माइंड में कन्फ्यूजन चल रहा है। अच्छा, ये कन्फ्यूजन आया क्यों? क्योंकि आपको पता है कोविड का जो नया वेरिएंट आया है उसके पेशेंट थोड़ा सा बढ़ रहे हैं, जिसके कारण कहीं ना कहीं असमंजस की कंडीशन आ रही है कि अगर कोविड के केस बढ़े उस सिचुएशन में स्कूल कॉलेज बंद हो सकते हैं और एग्ज़ाम ऑनलाइन कराने के लिए कहा जा सकता है, हो सकता है ऑनलाइन एग्जाम कराया जाए। तो उस सिचुएशन में आपको क्या करना है, अभी डियर स्टूडेंट्स मैं आपको बताऊं तो आप ऑनलाइन मोड को बिल्कुल से इग्नोर करके चलिए। आपका एग्ज़ाम ऑनलाइन होगा, इस पर आप बिल्कुल फोकस मत करिए। आप ये मान के चलिए कि आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम नहीं होगा। आपका एग्ज़ाम कैसे होगा, ऑफलाइन ही होगा। मैं बताता हूँ क्यों। देखिए, ऑनलाइन एग्ज़ाम नहीं होगा क्योंकि अभी आपके जो ऑड सेमेस्टर की एग्ज़ाम है, जो परीक्षा है, उसको पोस्टपोन किया जा सकता है। अगर कोई सिचुएशन प्रॉब्लम क्रिएट करने वाली आएगी तो यहाँ पर अभी सत्र खराब नहीं होगा, अभी आपको इवन सेमेस्टर भी चलना है। तो ऐसा हो सकता है कि ऑड सेमेस्टर की परीक्षाएं थोड़ा सा आगे पीछे करके ऑफलाइन ही कराई जाएंगी, ऑनलाइन कराने जाने का चांस कम है। बात समझ में आ रही है? इसलिए आप लोग ये मान के चलिए कि अभी आपको ऑफलाइन वाली क्लास की ही, मीन्स ऑफलाइन एग्जाम की ही प्रिपरेशन करनी है। इससे फ़ायदा क्या होगा, जब आप ऑफलाइन प्रिपरेशन करेंगे तो उस सिचुएशन में आप अपनी बुक्स को, अपने सिलेबस को अच्छे से पढ़ेंगे। उसमें शॉर्ट आंसर जो होते हैं, लॉन्ग आंसर जो होते हैं और एमसीक्यू जो होते हैं, उन सब पर आप लोग फोकस करेंगे। समझ में आ रही बातें? जब आप ऑफलाइन प्रिपरेशन करेंगे ऑफलाइन एग्जाम की, तो उसमें हर प्रकार के क्वेश्चन पे आप फोकस करेंगे, तो ऑनलाइन एग्जाम के लिए मटेरियल आपका ऑलरेडी तैयार होना शुरू हो जाएगा। उसके लिए आपको अलग से प्रिपरेशन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन आप ये सोचो कि अगर आपने अभी से ही ये मान लिया कि सर हमारा एग्ज़ाम ऑनलाइन होगा और आपने केवल फोकस कर दिया एमसीक्यू पर, केवल एमसीक्यू पर फोकस कर दिया, तो एमसीक्यू में तो छोटे-छोटे क्वेश्चंस आते हैं, उसको आपने सॉल्व करना शुरू किया, तो ये जो आपके लॉन्ग क्वेश्चंस है कहीं ना कहीं आप इसको इग्नोर करते चलेंगे। इसको जब इग्नोर करते चलेंगे और ऑफलाइन एग्जाम हो गया, जिसके होने के चांस, ये मान के चलिए कि ऑफलाइन एग्जाम होने का चांस 90% है, तो ऑनलाइन एग्जाम होने का चांस केवल और केवल 10% है। इसीलिए आपको फोकस कहाँ करना है, ऑफलाइन एग्जाम पर, और ऑफलाइन के बिहाफ पर ही आप लोगों को प्रिपरेशन अपनी स्टार्ट करनी है। I hope आपको हमारी बात समझ में आ रही होगी, इससे आप लोग संतुष्ट हो रहे होंगे। तो दो बातें मैं आपको बताना चाहता था कि आपका एग्जाम कब से स्टार्ट होने की संभावना है, साथ ही साथ आपको एग्ज़ाम ऑनलाइन होगा आपका या ऑफलाइन होगा, इस पे मैंने अपना ओपिनियन दिया है। अभी तक कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं आई है, जैसे ही कोई ऑफिशियल नोटिस आएगी मैं आपको उससे अवगत करा दूंगा। अब डियर स्टूडेंट्स, एक इंपॉर्टेंट अपडेट आप लोगों को और देनी थी। जैसे हमारे जो फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं, अगर उन्हें applied math, sorry applied physics first और अप्लाइड केमिस्ट्री फर्स्ट की नोट्स चाहिए तो उसके लिए आप अपना टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, जो कि DD Mathematical Solution के नाम से है। आप टेलीग्राम पे सर्च करेंगे DD Mathematical Solution तो आपका अपना टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, उसको आप ज्वाइन कर लीजिए।
वहाँ पर पिछले साल मैंने पीडीएफ सेंड करी थी chapter wise, applied chemistry first की भी और अप्लाइड फिजिक्स फर्स्ट की भी नोट्स मैंने वहाँ पर शेयर की थी, जो बहुत ही अच्छी नोट्स थी, जिससे आप अच्छे से प्रिपरेशन कर सकते हैं। अगर वहाँ पर आप लोगों को नहीं मिलेगा तो मैं दोबारा उन नोट्स को सेंड कर दूंगा, जिससे कम समय में बेहतर तरीके से आप लोग अपनी तैयारी कर पाएंगे, उससे आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी। ठीक है, तो ये डियर स्टूडेंट्स आज के इस वीडियो में जो कुछ भी मैं आपको बताने का प्रयास कर रहा था, आशा करता हूँ सारी बातें आपको स्पष्ट रूप से समझ में आ चुकी होंगी और तमाम प्रकार की अफवाहों से आप लोग बचिए। आप इन सारे टॉपिक्स को ध्यान में रखिए। देखो, कोई भी लेटेस्ट अपडेट आएगी, कोई भी इंफॉर्मेशन आप लोगों के लिए आएगी तो आपके अपने चैनल DD Mathematical Solution पर मैं पढ़ाने के साथ साथ वो सारी अपडेट भी आपको 100% सत्यता के साथ प्रोवाइड कराता हूं। इसलिए आप लोगों को ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। कोई भी लेटेस्ट अपडेट आएगी, कोई भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आएगी तो मेरा कॉलेज से भी कॉन्टैक्ट रहता है, मैं आप लोगों को सब कुछ स्पष्ट रूप से बता दूंगा, आपको समस्या नहीं होगी। अभी आपका मेन काम यही है कि आप सभी लोग अपनी प्रिपरेशन पर ध्यान दें। अपने चैनल DD Mathematical Solution पर अप्लाइड मैथ फर्स्ट की क्लास 6 पीएम पर और अप्लाइड मैथ थर्ड की क्लास 8 पीएम पर चल रही है। वहां पर रेगुलर प्रिपरेशन कराया जा रहा है। आप उस क्लास के माध्यम से अपने बेहतर तरीके से प्रिपरेशन कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो डियर स्टूडेंट्स पसंद आया होगा तो अपने दोस्तों के साथ वीडियो को जरूर शेयर करिएगा। बाकी अपनी पढ़ाई को एक स्पीड दे दीजिए, समझ में आ रहा है, एक बार एक्सीलरेट कर दीजिए। अब आपके पास समय कम बचा हुआ है, एक भी दिन अब आपका गैप ना हो। एक दिन में जितना ज़्यादा आप प्रोडक्टिव रह सकें, जितनी ज़्यादा से ज़्यादा प्रिपरेशन आप कर सकें, उतना ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ने का प्रयास करिए, जिससे आने वाले एग्ज़ाम में आपको किसी प्रकार की कोई टेंशन ना हो। बहुत ही आहता, आसानी से, बहुत ही बेहतरीन तरीके से आप प्रिपेयर अभी से कर लीजिए। नहीं तो जब एग्ज़ाम आता है तो बच्चे परेशान होते हैं और उनका बैक लगता है, तो उनकी मार्कशीट सर्टिफिकेट गड़बड़ लगने लगती है, कहीं ना कहीं आगे चल के जॉब वगैरह में भी आपको प्रॉब्लम होती है। तो बाकी डियर स्टूडेंट्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए शानदार रहिए और पढ़ते रहिए।